ड्राइंग के क्लास में नया टॉपिक दिया गया है, जिसको बनाने की लोग कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लगता है कि आमा खुश नहीं है। वाउ, निशाना अच्छा था, लेकिन ओलिविया को यह पसंद नहीं आया, यही रहा एक प्रतिगंदी का जवाब। लेकिन माइकल जानता था कि इस इस्थिती में क्या करना है। ओलिविया को गुस्ता मत दिलाओ, दोस्तों, क्योंकि उसके पास पेंट भी है। और अब एमा सुरज मुखी की तरफ पीले रंकी हो गई है, यह इतनी आसानी से खत्म नहीं होगा, अब हरे रंक का समय है। और इस तरह के मजाग टीचर की तेज नजर से नहीं बच सकते। हाथ टेबल पर रखो, ऐसा लगता है कि इस लड़ाई का कोई शांति पुढ़ हल नहीं है, यह एक ड्रॉइंग की चुनोती शुरू करने का समय है। आराम से बैट जाओ, अब हम शुरू कर रहे हैं। इंस्ट्रुमेंट्स तुम्हारे सामने हैं। अपने मॉडल पर ध्यान दो। पेंसिल उठाओ और ड्रॉइंग शुरू करो। समय शुरू होता है। आगे बढ़ो और हम तुम लोगों को देखेंगे। ऐसा लगता है कि एमा ने सिंपल लाइन से शुरूआत की है। लेकिन उसे कुछ पसंद नहीं आ रहा है। माइकल एक असली कलाकार की तरह आकरिप्यों को बहुत सावधानी से खीच रहा है। ओलिविया आराम से ड्रॉ कर रही है। लेकिन अभी भी लोगों के पास समय है। मैं अच्छे से नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। मैं अभी तुरंट आती हूँ। जब तक पीचर व्यास्ट है, मैं केप सी लेती हूँ। कितना स्वादिष्ट है। हमें जल्दी करना चाहिए। तब मैं नेशित रुख से और अधिक ले सकूँगी। अरे नहीं, चितना होगा। योजना काम कर गया। चलो कुछ और लेते हैं। मुझे लगता है कि ओलिविया ड्राइंग लगभग बना चुकी है। लेकिन मेरे पास एक आइडिया है। चलो कोशिश करते हैं। हम पेंसिल को थोड़ा घर्ब करेंगे। हाँ, ऐसे। तम मैं निशित रूप से उससे आगे निकल जाऊंगा। हम सबुछ चिपाते हैं। और ड्राइंग करना जारी रखते हैं। जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं हो। क्या हुआ दोस्त? कितना बुरा हुआ! मैं नहीं जानता कि यह कैसे हो सकता है। मेरा इससे कुछ भी लेना देना नहीं है। मैं नहीं जानती कि यह कैसे हुआ। लेकिन शायद यह और भी बेतर है। इससे प्रोसेस जल्दी होगा। बस कुछ और करने की जरुवत है। और ट्राइंग लगबग तेयार है उफ मेरी योजना काम नहीं की कितना स्वादिष्ट है रुकना संभव है एक के बाद एक ऐसा लगता है की और केव सी नहीं बचे है योजना काम कर गया अब हमें इस जगह को छोड़ना होगा खेर दोस्तों, तुम्हारे ड्राइंग कैसे है तुम लोगोंने बहुत कोशिश की है समय समाफ्थ हो गया है अपना काम दिखाओ मुझे माफ करो एमा यह वह नहीं है जो तुम्हें बनाना था शेलो, आगे चलते हैं माइकल, सॉरी लेकिन यह भी नहीं है ओलीविया यह मेरा फेवरेट है और यह रहा तुम्हारा पुरसकार मजे करो वाह, यह वैसा नहीं हुआ है जिसकी मुझे उमीद थी यह किसी तरह का सेटिंग लग रहा है एमा, तुम ऐसा कैसे कर सकती थी दोस्तो, नए इंस्ट्रुमेंट्स पहले से ही टेबल पर है और यह रहा तुम लोगों का अगला पुरसकार कड़ी मेहनत करो और यह अद्बुत खुश्बू तुम्हारी होगी खैर, क्या तुम्हें लगता है कि यह लड़ने लायक है माइकल को पहले से ही पता है कि पुरसकार का उप्योग कैसे करना है केवल जीतने की जरुवत है समय शुडू हो गया है काम पर लग जाओ यह कारी अधिक कठीन है लेकिन लोग गंभीर है एमा पहले से ही काम पर है और माइकल दोसरों से आगे है ओलिविया दूसरी रंग से शुरुवात करने का फैसला किया है और एमा फिर से धोखा देने के लिए तयार है एक छोटा सा फैन हमेशा अच्छा होता है यह गर्म हवा से उड़ जाएगा और एक अच्छे शरारत में बदद करेगा यह निश्चित रूप से माइकल को थोड़ा लेट कर देगा और वह कुछ समझ भी नहीं पाएगा सभी पेंट बरवाद नहीं हुए लेकिन ओलिविया के लिए मेक अप जैसा हो लिया लेकिन वह इससे खुश नहीं है सावधान आएमा लोग जानते हैं कि यह तुम हो अब तुम्हें और अधिक सावधान रहना होगा यह क्या है आएमा क्या तुम्हारा एरब्रश टूट गया है तुम्हें पता है मैं तुम्हारी मदद करने के कोशिश कर सकता हूँ बुझे कुछ सेकेंड लो देखो सब कुछ काम करेगा आओ तुम्हारे लिए थोड़ा ब्रश लेते है तुम्हारा फेस तो पूरी तरह से गंदा हो चुका है ऐसे अफसर के लिए मैं हमेशा अपनी साथ नैप किन रखती हूँ निश्चित रुप से इसे मेरे लिए किसी मित्र के साथ शेयर करना मुश्किल नहीं है लेकिन पहले हम शरारत के लिए कुछ गम लेते हैं एमा क्रीम सुखले से पहले से जल्दी से पकड़ो इसे आची तरह से पहुच लो नहीं तो पेंट गहरा हो जाएगा और होटों के बारे में मत भूलना देखो यह वास्तो में काम कर गया ऐसा लगता है कि वह हसना मुश्किल होगा है ना एमा लेकिन हम तुमारे लिए हसेंगे और अब आगे बढ़ने का समय है समय समाप्त हो रहा है अपना ड्राइंग तेयार रखो ओ एक हूट की तरह देखता है माइकल चलो आगे देखते हैं मुझे माफ करो एमा लेकिन यह सिर्फ एक त्रिकोन है और बहाने बनाने का कोई मतलब नहीं है ओलिविया यह सही रंग भी नहीं है पूरे क्लास के दोरान कोई भी ऐसी सुन्दरता के करीम नहीं आ सकता था जिसका अर्थ है कि पुरसकाल मेरे पास जाएगा अगली चुनावती के लिए तैयार हो जाईए हो सकता है इस बार तुमारी किसमत साथ दे इस बार इंस्ट्रुमेंट अधिक दिलचस्प होंगे और तुम्हें इसे ड्रॉ करना होगा विजेता को या अद्वत कॉक्टेल मिलेगा अच्छी तरह से कोशिश करो समय अब शुरू होता है एमा सिरियस्ली ड्रॉइंग कर रही है माइकल पहले से ही ड्रॉइंग करना शुरू कर चुका है और ओलिविया कैसा कर रही है हाँ, वो अच्छा आउटलाइन बना रही है बढ़िया है ऐसा तब होता है जब एमा ड्रॉइंग बनाने की कोशिश करती है वो लगवग ड्रॉइंग बना चुकी है लेकिन माइकल ने कुछ सोचा है वो जीतने के लिए कुछ भी करने को तयार है इतनी खुशर ड्रॉइंग को भी खत्म करने के लिए इस तरह एक प्रतियोगी कम हो जाएगा एमा आप क्या करेंगी लेकिन माइकल अपने आइडिया से खुश है एमा हार नहीं मानने वाली है और अपनी ड्रॉइंग को पुरा करने में लगी है द्यान मत हटाओ ये जीतने का समय है ओलीविया पहले से ही फिनिश लाइन पर है लेकिन ये क्या हुआ अब हमें इससे बाहर निकलना होगा ओ, उसके पास पहले से ही एक प्लैन है यहां से हटो, हम इसे अपने साथ ले जाएंगे एमा के पास बदला लेने की योजना तयार है कैप को थोड़ा लूज करती है अच्छा ड्राइंग है माइकल अब फाइनल टच देने का समय है शरारत सफल रहा गुस्सा मत करो माइकल यह सब योगिता पर निर्वर करता है और यहां ओलिविया है इसे फिर से शुरू करना होगा लेकिन वह इसके लिए तयार है लोगों को अभी तक उसके आईडिया का पता नहीं है लेकिन वह आगे ड्राइंग बना रही है ओ लगता है समय खत्म हो गया है या अपने अपने ट्राइंग दिखाने का समय है आओ देखे कि तुमने क्या बनाया है एमा तुम्हारा बिकार सा है चलो आगे देखते हैं माइकल तुम्हारा ड्राइंग अद्बुध है लेकिन यह निश्चित रुप से वह नहीं है जिसकी आवशक्ता थी ओलिविया ने सही तरीके से बनाया है वह निश्चित रुप से पुरसकार की हगदार है ये लो और इंजोई करो इर्शालू मत बनो दोस्तो तुम लोगों को फिर से मौका मिलेगा लेकिन आज नहीं शायद कल चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले ताकि नई स्टोरीज मिस ना हो लाइक करें और कमेंट में वीडियो के बारे में लिखें